तो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मेरे इस यूटूब चैनल बे तो देख सकते कि यह जो रिक्रूप्मेंट निकल के आ रही है वो नौर्थ वेस्टन रेलवे की रिक्वाइर्मेंट है ठीक है तो इसकी जो नोटिफिकेशन है वो इस वीडियो में में पूरे डिसक की सुरू होंगी ठीक है अपलाइ करने के और इसकी क्लोजिंग डेट है वह दस फरवरी दो हजाट थीस होगी ठीक है तो इसका जो ऑनलाइन फॉर्म को भरने का डेट है वह 10 जनवरी से सुरू होंगी और लाज डेट आपका 10 फरवरी रखा गया ठीक है आगे हम लोग मारिट बैसिस पर हैं मार्ट्प्राइब करनेशन आधर पर आप लोग का जैनिस और यहां पर सकते हैं कि डिविजन से ऊंप और लिए बिकानेर लिए कर लिए ज्याइपूर जोदपूर सब्सक्राइब करो निकाला गया ठीक है यहां पर देख सकते हैं कि टोटल दिये हुए हैं देख सकते कि आई टी आई पास जो भी बचे हैं वो भर सकते हैं यहां पर देख सकते कि अलग-अलग ट्रेड्स दिये हुए तो अजमेर के लिए देख सकते कि इलेक्टिशन, इलेक्टिकल, फीटर, कारपेंटर, पेंटर, मैंसन, सभी प्रकार के ट्रेट्स दिया हुआ है, डिजल मेकेनिक की भी ट्रेट दिया हुआ है, टोटल इसमें देख सकते की 413 सीट है, जिसको अलग-लग केटेगरिस बाइज बांट दिया गया है, जैसे अन्रि के लिए यह वेकेंसी है, यहां पर बात करेंगे है, इलिजिबिलिटी कंडिशन की, इसकी जो एज लिमिट है, वो 15-24 साल रखा गया है, जो भी बच्चे इस दर्मियान होंगे, वो अपलाई कर सकते हैं, साथ-साथ इसमें एज रिलेक्सेसन दी हुए, जैसे 5 यह का SCHT मे के लिए भी छूट दिया गया है, मिनिममम एजिकरेशनल कॉल्पेशन मैंने बताया, 10th प्लस NCPT या SCBT सो जो आईटिया पास होंगे, वो अपलाई कर सकते हैं, अब देखते हैं, अब देखते हैं, पेमेंट ओफी तो एप्लिकेशन फी जो है, वो नन रिफंडेवल होगी देख सकते हैं के लिए, तो 100 रोपे के आपका फी रखा गया, और CSTPWBD के लिए किसी प्रकार की फी नहीं रखी गए, तो यह थी नौर्थ रेलवे की एपरेंटिशिप की रिक्वाइरमेंट ठीक है, तो इसी तरह के जॉब्स के अपडेट को पाने के लिए आप हमारे च